एक गांव में रामू नाम का एक आदमी रहता था। वह बहुत मेहनती था, मगर वो जितनी भी मेहनत करता उसका फल उसे नहीं मिल पाता। वह दूसरों के खेत जोतता, मछली पकड़ने जाता तो सुबह से शाम तक बैठा रहता, मगर एक भी मछली नहीं फंसती। एक दिन वह बैठा कुछ सोच रहा था कि उसका बचपन का दोस्त जगन उससे मिलने आया। वह बोला,
रामू क्या सोच रहे हो, बड़े उदास लग रहे हो।
हाँ यार, कुछ समझ में नहीं आ रहा, जो भी काम करता हूँ सब बेकार जाता है, उस काम का फल नहीं मिलता, कई बार तो भूखा सोना पड़ता है।
अरे यार, परेशान क्यों होते हो? मैं एक साधु बाबा को जानता हूँ, वह तुम्हारा कुछ न कुछ हल निकाल देगा। चलो उसके पास चलते हैं।
फिर जगन रामू को लेकर साधु बाबा की गुफा में पहुंच जाता है और फिर रामू से कहता है, रामू डरना मत, साधु बाबा बहुत अच्छे इंसान है, जो भी मन में हो उनसे कह देना।
नहीं यार, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, तुम मेरे बचपन के साथी हो, मेरा भला ही चाहोगे।
महाराज प्रणाम। महाराज, यह मेरा दोस्त रामू है, बहुत परेशान है, इसका कुछ करो।
बच्चा कहो क्या बात है?
महाराज, मेरा नाम रामू है, मैं पास के गांव में रहता हूँ। मैं जो भी काम करता हूँ उसका फल नहीं मिलता, कहीं काम मांगने जाता हूँ तो वह मना कर देते हैं, कोई काम नहीं देता, कभी कभी तो मुझे भूखा ही सोना पड़ता है।
अब तुम चिंता मत करो, तुम सही जगह आए हो। जगन मेरा पुराना भक्त है, यह भी पहले परेशान था, अब देखो अपने परिवार का भरण पोषण भली प्रकार से कर रहा है।
महाराज कुछ सोचते हुए कहते हैं,
बच्चा एक काम करो, एक गधा खरीदो और उससे यात्रियों का सामान उठाकर पैसा कमाओ।
ठीक है गुरुजी, मैं वही करूँगा जो आपने कहा।
फिर रामू जगन के साथ वहां से चला आता है। अगले दिन वह जगन से कुछ पैसे उधार लेकर एक गधा खरीद कर ले आता है। गधे की एक दो दिन बड़ी सेवा करता है। फिर गधे से कहता है,
गधे दोस्त, अब तुमने बड़ा आराम कर लिया, अब कुछ कमाने की भी सोचो, चलो बाजार चलते हैं, वहाँ कोई यात्री मिल जाएगा, उसका सामान उठाकर उससे कुछ पैसे कमा लेंगे।
गधा कहता है,
अभी मुझे आए हुए दो दिन ही हुए हैं और तुम काम करने को कह रहे हो, अभी मेरा मूड नहीं है।
यह सुनकर रामू सोच में पड़ जाता है कि गधे भी मूड के हिसाब से चलते हैं। अगले दिन फिर वो गधे को काम के लिए कहता है। गधा फिर कोई बहाना बना देता है। रामू सिर पर हाथ रखकर बैठा होता है, तभी जगन वहां पर आकर उससे पूछता है, क्या हुआ? तो रामू जगन को गधे वाली बात बता देता है। तो जगन उसको कहता है कि तुम्हें महाराज को ये बात बतानी चाहिए। अगले दिन रामू महाराज को मिलने उनकी गुफा में पहुंच जाता है।
रामू फिर साधु महाराज के पास पहुंचकर गधे के बारे में बताता है तो फिर साधु महाराज कहते हैं,
रामू हताश मत हो, दरअसल गधा कमअक्ल होता है, जिसलिए उसने तुमसे बदतमीजी की। तुम एक काम करो, एक घोड़ा ले लो, घोड़ा गधे से समझदार होता है, वो तुम्हारी बात को मानेगा।
अगले दिन रामू एक घोड़ा खरीद कर ले आता है।
लगता है रामू कोई घोड़ा खरीद कर ला रहा है, अब मजा आएगा, दोनों उसको तंग करेंगे। बड़े भाई को नमस्कार।
नमस्कार भाई, कैसे हो?
गधा कहता है,
मैं तो ठीक हूँ, तुम सुनाओ, तुम्हें भी रामू खरीद कर ले आया? मुझे भी लाया था और मुझे काम करने को कह रहा था, मगर मैंने मना कर कर दिया।
यार घबराते क्यों हो, मैंने तो वैसे भी पहले राजा के यहाँ पर था, वह मुझे शिकार पर ले जाता था। मैं हमेशा रात को ही राजा के साथ जाता था, जिससे मुझे रात को ही चलने की आदत है। मैं दिन में सिर्फ सोता हूँ। मैं तो साफ साफ बता दूंगा, अगर मुझसे काम करवाना है तो रात को करवाना, मैं दिन में सिर्फ सोता हूँ।
अगले दिन रामू घोड़े को काम पे चलने को कहता है तो वह साफ कह देता है, अगर काम के चलना है तो रात को चलना, मैं सिर्फ रात को ही काम करता हूँ, दिन में मुझे तंग न करना, मैं सिर्फ आराम करता हूँ।
हे भगवान, ये सब क्या हो रहा है? मैं कितना कर्जा करके इनको खरीद कर लाता हूँ और ये है कि काम करने की बजाय मुझे अपनी मर्जी बताते हैं। महाराज, मैं जीवन में कुछ काम धंधा करूंगा या नहीं? घोड़े ने काम करने से मना कर दिया।
रामू, सच में तुम्हारा टाइम ठीक नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें सलाह देता हूँ तुम अभी व्यापार के बारे में न सोचो। अभी तुम शादी कर लो, हो सकता है शादी के बाद पत्नी के नसीब से तुम्हारा टाइम बदल जाए।
रामू फिर शादी कर लेता है। रामू की पत्नी खाना तो बहुत अच्छा बनाती थी, मगर उसमें एक गंदी आदत थी, वो नींद में चलती थी। अगले दिन जब रामू सोकर उठता है तो देखता है कि उसकी पत्नी बाहर पेड़ के नीचे सो रही होती है। गधा और घोड़ा उसको देख रहे होते हैं। वह सोचता है कि शायद मेरे नसीब में सुख ही नहीं है।